जय जय श्री सीताराम जय जय बजरंग बली प्रियभख्तों आप सभी को मेरा साधर नमस्कार जय जय श्री सीताराम प्रियभख्तों संकट मोचन श्री हनुमान जी के एक सिधर एवं चमतकारी सर्व मनोकामना पूर्ती मंत के बारे में जांकारी देंगे इस सिधर चमतकारी म जब आपकी कोई ऐसी मनोकामना हो जो पूरी नहीं हो पा रही हो लाकों प्रयास करने के बाद भी सफलता नहीं मिल पा रही है जीवन में घोड निराशा आ गई है समस्याओं से निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा तब इस शक्तिशाली मंत्र का जाप करके अपना भी नहीं कर सकते इसलिए भक्तों ये चमतकारी मंत्र का जाप वो व्यक्ति जरूर करें जिनके जीवन में दुखों का पहार तूट पड़ा है जिनका जीवन चारों तरफ से एंधेरों में घिरा है लाकों प्रयास करने के बाब जूद भी एंधेरों से बाहर नहीं आपा रहे हैं जीवन में परेशानिया व अंधकार प्रति दिन बढ़ता जा रहा है सभी कार्य बंते बंते बिगर जाते हैं घर की गरीबी और दरिद्रता समाप नहीं हो रही है ऐसे लोग ये चमतकारी दिव्य चौपाई का नित्य जाप करें मित्रों आप सभी जानते है की संकट मोचन श्री हनुमान जी कलियुक के जागरित देव है थोड़ी सी पूजा अर्चना से प्रसंद होकर भक्तों पर तुरंती कृपा करते हैं और जीवन की सभी समस्याएं और परेशानिया तुरंती दूर करते हैं इसलिए भक्तों यदि आप इस सिधर एवं दिव् पर विश्वास रखें इस दिव्य चमतकारी मंतर का पहले दिन से ही असर दिखेगा प्रभू हनुमान जी आपकी किसी भी मनोकामना को पल भर में ही पूरा कर देंगे जीवन में इतना ज्यादा सुक और खुशियां भर देंगे कि आपके जीवन में चारों तरफ मंगल ही म मित्रों इस चमतकारी मंतर को जाने इस से पहले आप सबी भत्तों से छोटा सा निवेदन है कि सनातन धर्म से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जय हनुमान जी लिखकर अपनी हाजरी अवश्य लगा दें एवं वीडियो को अ दिव्य व चमतकारी मंदर है ओम हम हनुमते सर्व मनोकामना पूर्ती कराइ स्वाहा ओम हम हनुमान चालीसा का पार्ट करने के बाद इस दिव्य एवं सिधम मंद का नित्य एक सो आच बार जाप करने से विक्ती पर हनुमान जी की असीम कृपा होती है उसके सभी दुख प वदा मंगल ही होता है और जीवन में चारों तरफ से सुख ही सुख आता है उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी भक्तों वीडियो को अपने मित्रों को शेर करना ना भूलें जिससे वह भी अपना जीवन सुख मेय बना सकें और वीडियो को लाइक श और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इससे मेरा होसला बढ़ता है कि मैं आप सभी भक्तों के लिए बैस जानकारी धून कर ला सकूं धन्यवाद